Hello friends, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज हम KVS के जो pedagogy question है वो करेंगे। हमारा पहला क्वेश्चन है, बालक में होने वाले क्रमबद्ध रूप से सुसंगत परिवर्तन की श्रृंखला को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए वृद्धि, ऑप्शन बी विकास, ऑप्शन सी संस्कृति, ऑप्शन डी समावेशन। तो बालक में जो क्रमबद्ध रूप से सुसंगत परिवर्तन होते हैं उसे हम विकास कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास की प्रक्रिया बालक की गर्भावस्था से लेकर जीवन पर्यंत एक क्रम में चलती रहती है तथा प्रत्येक अवस्था का प्रभाव दूसरी अवस्था पर पड़ता है। इस कथन का संबंध निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक से है? Option A Gesell, option B Hurlock, option C पियाजे या ऑप्शन डी सुकरात। तो जो इसका राइट ऑप्शन है वो है option number B Hurlock. Next question, विकास के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए विकास भिन्न भिन्न व्यक्तियों में भिन्न भिन्न गति से होता है। ऑप्शन बी है विकास जन्म से किशोरावस्था तक बहुत तीव्र गति से होता है और उसके बाद रुक जाता है। या ऑप्शन सी विकास जन्म से किशोरावस्था तक आगे की ओर बढ़ता है और फिर पीछे की ओर। ऑप्शन डी है विकासात्मक परिवर्तन एक सीधी रेखा में आगे जाता है। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए विकास भिन्न भिन्न व्यक्तियों में भिन्न भिन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक उचित है? विकास जन्म के साथ प्रारंभ होता है और समाप्त होता है। ऑप्शन बी है सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है। या ऑप्शन सी है विकास एकल आयामी होता है। ऑप्शन डी है विकास पृथक होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास शुरू होता है उत्तर बाल्यावस्था से, प्रसव पूर्व अवस्था से, शैशवावस्था से या पूर्व बाल्यावस्था से। तो जो विकास शुरू होता है ये प्रसव पूर्व अवस्था से प्रारंभ होता है। राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन ए विकास की प्रत्येक अवस्था में अपने खतरे हैं, विकास उकसाने या बढ़ावा देने से नहीं होता। ऑप्शन सी है विकास सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। या ऑप्शन डी विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी विशेषता होती है। तो विकास के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, यानी विकास उकसाने और बढ़ावा देने से नहीं बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे में भिन्न होती है किंतु ये एक डॉट डॉट नमूने का अनुगमन करती है।
ऑप्शन ए एड़ी से चोटी की ओर, ऑप्शन बी अव्यवस्थित, ऑप्शन सी अप्रत्याशित या ऑप्शन डी क्रमबद्ध और व्यवस्थित। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी क्रमबद्ध और व्यवस्थित रूप से विकास एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में अनुगमन करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास और अधिगम के मध्य संबंध को सबसे रूप से जोड़ता है? ऑप्शन ए विकास अधिगम से स्वतंत्र है, ऑप्शन बी अधिगम विकास के पीछे रहता है, या ऑप्शन सी अधिगम और विकास समानार्थक पारिभाषिक शब्द हैं, या ऑप्शन डी अधिगम और विकास एक जटिल तरीके से अंतर संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर है विकास और अधिगम, अधिगम और विकास एक जटिल तरीके से अंतर संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का सही क्रम है? ऑप्शन ए शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था या प्रौढ़ावस्था। ऑप्शन बी है शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या प्रौढ़ावस्था। ऑप्शन सी बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, शैशवावस्था या ऑप्शन डी है बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था या प्रौढ़ावस्था। तो जो मानव विकास का सही क्रम है वो है शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव विकास मात्रात्मक है, गुणात्मक है, ए और बी दोनों या कुछ सीमा तक अपमानीय है। तो इसका राइट आंसर है मानव विकास मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों होता है, अर्थात ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन करना। ऑप्शन बी है वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन। ऑप्शन सी व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन या ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी, अर्थात बाल विकास का अध्ययन का क्षेत्र बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन करता है, वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन करता है और व्यक्ति विभिन्नताओं का अध्ययन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल विकास में प्रक्रिया पर बल है, वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल है, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन होता है, ये उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? ऑप्शन ए अंडाणु, शुक्राणु, ब्लास्टोसिस्ट या युग्मनज। ऑप्शन बी है ब्लास्टोसिस्ट, अंडाणु, शुक्राणु, युग्मनज। ऑप्शन सी है ब्लास्टोसिस्ट, युग्मनज, अंडाणु, शुक्राणु या ऑप्शन डी है अंडाणु, शुक्राणु, युग्मनज, ब्लास्टोसिस्ट। तो जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी अंडाणु, शुक्राणु, युग्मनज और उसके बाद ब्लास्टोसिस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, तर्क, जिज्ञासा तथा निरीक्षण शक्ति का विकास होता है किस आयु पर? ऑप्शन ए सात वर्ष, ऑप्शन बी ग्यारह वर्ष, ऑप्शन सी नौ वर्ष या ऑप्शन डी छः वर्ष। तो तर्क, जिज्ञासा और निरीक्षण शक्ति का विकास होता है ग्यारह वर्ष पर। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रारंभिक बाल्यावस्था अवधि के दौरान उन भूमिकाओं एवं व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं जो एक समूह में स्वीकार्य है? ऑप्शन ए भाई बहन एवं अध्यापक, ऑप्शन बी अध्यापक एवं साथी, ऑप्शन सी साथी एवं माता पिता, ऑप्शन डी माता पिता एवं भाई बहन। प्रारंभिक बाल्यावस्था के दौरान जो व्यवहार बच्चा सीखता है वो माता पिता एवं भाई बहन से सीखता है। करेक्ट आंसर है option number D. Next question है, गामिक विकास से हमारा तात्पर्य मांसपेशियों के विकास से तथा पैरों का उचित उपयोग। ऑप्शन ए मस्तिष्क और आत्मा, ऑप्शन बी अधिगम और शिक्षा, ऑप्शन सी प्रशिक्षण और अधिगम, या ऑप्शन डी शक्ति और गति। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी शक्ति और गति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है। ऑप्शन ए मानवीय सामर्थ्यों में परिवर्तन का परीक्षण करता है, ऑप्शन बी जीवन अवधि के दौरान व्यवहार की व्याख्या ढूंढेगा, ऑप्शन सी है बच्चों की वयस्क तथा वरिष्ठ नागरिकों के साथ तुलना करेगा, या ऑप्शन डी है किसी बच्चे के संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बाल विकास जो है वो बच्चे के संज्ञानात्मक, सामाजिक और दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास का अर्थ है परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, अप्रेरणा के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, या ऑप्शन सी है प्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, ऑप्शन डी परिवर्तनों अनुभवों के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की श्रृंखला। तो इसका राइट आंसर है प्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास के सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन ए विकास वंशानुगत और वातावरण के बीच सत अनुक्रिया से होता है, विकास परिपक्व और अधिगम पर आधारित होता है, प्रत्येक बच्चा विकास के चरणों से गुजरता है, फिर भी बच्चों में व्यक्तिगत भिन्नताएं बहुत होती हैं, यह विकास एक परिणामात्मक प्रक्रिया है जिसका ठीक ठीक से माप हो सकता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि विकास एक परिणामात्मक प्रक्रिया है जिसका ठीक ठीक से मापन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे के विकास के सीरस सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सत्य कथन है? ऑप्शन ए विकास सिर से पैर की ओर होता है, ऑप्शन बी विकास पैर से सिर की ओर होता है, ऑप्शन सी विकास मध्य भाग से परिधि की ओर होता है, ऑप्शन डी पुरुष से कोई नहीं। तो जो सीरस सिद्धांत कहता है कि विकास जो होता है सिर से पैर की ओर होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक के शारीरिक व क्रियात्मक विकास की दिशा होती है। ऑप्शन ए है सिर से पैर तथा शरीर के बाहर से मध्य की ओर, ऑप्शन बी है सिर से पैर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर, ऑप्शन सी पैर से सिर तथा शरीर के बाहर से मध्य की ओर, या ऑप्शन डी पैर से सिर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर। तो जो बालक का शारीरिक व क्रियात्मक विकास की दिशा होती है वो सिर से पैर की ओर और शरीर के मध्य से बाहर की ओर होती है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक की सहायता करता है। ऑप्शन ए शिक्षार्थियों की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में, शिक्षार्थियों को क्या पढ़ाना चाहिए यह औचित्य स्थापित करने में, शिक्षार्थियों के भिन्न भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में, या ऑप्शन डी है शिक्षार्थियों के सामाजिक स्तर को पहचानने में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर शिक्षार्थियों के भिन्न भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, ये विचार किससे संबंधित है? ऑप्शन ए अंतः संबंध सिद्धांत, ऑप्शन बी निरंतरता का सिद्धांत, ऑप्शन सी एकीकरण का सिद्धांत, या ऑप्शन डी अंतःक्रिया का सिद्धांत। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी निरंतरता का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक के व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास के लिए यह आवश्यक है कि उसकी डॉट डॉट की जानकारी शिक्षक को हो, मित्रों को, कक्षा के साथियों को, ज्ञान को, व्यवहार को। तो इसका राइट आंसर है व्यवहार, ऑप्शन डी। या अर्थात बालक के जो व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास के लिए आवश्यक है कि उसके व्यवहार की जानकारी शिक्षक को हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है? विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतर संबंधित नहीं है, विकास सभी की विकास दर समान नहीं होती, ऑप्शन सी विकास हमेशा रेखीय होता है, ऑप्शन डी ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अर्थात विकास के सिद्धांत कहता है कि सभी की विकास की दर समान नहीं होती, अर्थात भिन्न भिन्न होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंध नहीं है? ऑप्शन ए सामाजिक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता, ऑप्शन बी संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता, ऑप्शन सी शरीर से अपशिष्ट पदार्थों के नियमित रूप से बाहर निकालना या संगत की आवश्यकता। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शरीर के अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकालना ये सामाजिक मनोवैज्ञानिक अवस्थाओं से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोवैज्ञानिक का ज्ञान आवश्यक है क्योंकि ये बच्चों को अनुशासित बनाने में सहायता करता है। ऑप्शन बी परीक्षा परिणाम में उन्नत होती है। ऑप्शन सी ये बच्चों को अपहरित करने के लिए सुविधाजनक तरीका बन जाता है। या ऑप्शन डी ये बच्चों के व्यवहार को समझने में शिक्षक की सहायता करता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होना आवश्यक है क्योंकि ये बच्चों के व्यवहार को समझने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए अध्यापन विषय का, बाल मनोविज्ञान का, शिक्षा संहिता का, अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। तो शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस कह रहा है, यदि कुछ विद्यार्थी कक्षा में अध्यापन की चित्रवृत्ति में नहीं है तो आप उन्हें अध्यापन के लिए बाध्य करेंगे, उन विद्यार्थियों को कक्षा छोड़ने के लिए कहेंगे, उन्हें चेतावनी देंगे कि वे अवश्य अध्ययन करें अन्यथा आप प्रधानाध्यापक को सूचित कर देंगे। या ऑप्शन डी कह रहा है उनकी रुचि अथवा अपने विषय के अनुसार रुचिपूर्ण चीज़ बताएंगे। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अर्थात यदि विद्यार्थी कक्षा में अध्ययन की चित्तवृत्ति नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है? ऑप्शन ए अनुक्रमिकता, ऑप्शन बी समान से विशिष्ट, ऑप्शन सी प्रतिवर्ती, ऑप्शन डी निरंतरता। तो जो मानव विकास सिद्धांत नहीं है वो है प्रतिवर्ती, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है। ऑप्शन ए शारीरिक शिक्षा कार्यक्रमों के सिद्धांत पर, ऑप्शन बी है शिक्षण पद्धतियों के सिद्धांतों पर, ऑप्शन सी विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर, या ऑप्शन डी शिक्षण के समाजशास्त्री सिद्धांतों पर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है? ऑप्शन ए ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है, ऑप्शन बी विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतर संबंधित नहीं है, ऑप्शन सी विकास की दर समान नहीं होती, या ऑप्शन डी विकास हमेशा रेखीय होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी विकास का जो सिद्धांत है वो कहता है कि सभी की विकास की दर जो समान नहीं हो सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी रुचि के बारे में सत्य नहीं है? रुचियां जन्मजात और अर्जित दोनों होती हैं, रुचियां समय के अनुसार बदलती रहती हैं। ऑप्शन सी है रुचियां योग्यताओं में अक्षमताओं से संबंधित नहीं होती। ऑप्शन डी रुचियां व्यवहार में आकर्षण एवं विकर्षण प्रतिबिंब नहीं है। तो जो रुचि के बारे में सत्य नहीं है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी रुचियां व्यवहार में आकर्षण एवं विकर्षण प्रतिबिंब नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं। ऑप्शन ए केवल आंतरिक कारक, ऑप्शन बी केवल बाह्य कारक, ऑप्शन सी आंतरिक एवं बाह्य दोनों कारक, या ऑप्शन डी उपरोक्त में कोई नहीं। जो बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं वो होते हैं आंतरिक एवं बाह्य दोनों कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल विकास का निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत ये बताता है कि बालकों का विकास उनके डॉट डॉट के अनुरूप होता है? ऑप्शन ए निरंतरता का सिद्धांत, ऑप्शन बी विकास क्रम की एकरूपता का सिद्धांत, ऑप्शन सी वैयक्तिक अंतर का सिद्धांत, या ऑप्शन डी परस्पर संबंध का सिद्धांत। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी वैयक्तिक अंतर का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विकास की प्रक्रिया पूर्ण निश्चित दिशा में आगे बढ़ती है। ये कथन बाल विकास के किस सिद्धांत का अनुसरण करती है? ऑप्शन ए एकीकरण के सिद्धांत, ऑप्शन बी निरंतरता का सिद्धांत, ऑप्शन सी विकास की दिशा का सिद्धांत, या ऑप्शन डी वैयक्तिक विभिन्नता का सिद्धांत। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी विकास की दिशा का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो व्यक्ति समान नहीं होते परंतु सभी बालकों में विकास का क्रम समान होता है। ये कथन निम्न से किस मनोवैज्ञानिक का है? Option A Skinner, option B Gesell, option C Erikson या ऑप्शन डी वाइगोत्स्की। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी गैसेल। ये गैसेल का कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस कह रहा है कोई भी नाराज हो सकता है, ये आसान है, परंतु एक सही व्यक्ति के ऊपर सही मात्रा में सही समय पर सही उद्देश्य के लिए तो सही तरीके से नाराज होना आसान नहीं है। ये संबंधित है संवेगात्मक विकास से, सामाजिक विकास से, संज्ञानात्मक विकास से या शारीरिक विकास से। तो जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए संवेगात्मक विकास से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जा सकता? ऑप्शन ए सीखना एक ऐसी चीज है जो कुछ अनुभवों के परिणाम स्वरूप घटित होती है। ऑप्शन बी व्यवहार का अध्ययन सीखना है। ऑप्शन सी अनअधिगम भी सीखने का एक हिस्सा है। ऑप्शन डी सीखना एक प्रक्रिया है जो व्यवहार में मध्यस्थता करती है। तो इसका राइट आंसर है व्यवहार का अध्ययन सीखना है। ये इसका option number option number B correct है, यानी सीखने के लक्षण के रूप में इसे नहीं माना जा सकता क्योंकि व्यवहार व्यवहार जो है अध्ययन के करके नहीं बल्कि अनुकरण करके हम सीख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एक महत्वपूर्ण आवश्यकता है। ये कथन ऑप्शन ए गलत हो सकता है क्योंकि विकास निरंतर व्यक्तिगत मामला है। ऑप्शन बी सही है क्योंकि विकास क्रम में शारीरिक विकास सबसे पहले स्थान पर आता है। ऑप्शन सी कह रहा है सही है क्योंकि शारीरिक विकास के अन्य सभी पक्षों के साथ अंतर संबंधित है। या ऑप्शन डी गलत है क्योंकि शारीरिक विकास के अन्य पक्षों किसी प्रकार से प्रभावित नहीं करता। तो जो इसका क्वेश्चन नंबर चालीस का राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि शारीरिक विकास जो है वो विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतर संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है अवधारणाओं का मुख्य विकास मुख्य रूप से हिस्सा है बौद्धिक विकास का, शारीरिक विकास का, सामाजिक विकास का, ये संवेगात्मक विकास का। जो इसका राइट आंसर है वो है बौद्धिक विकास का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस कह रहा है सामाजिक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित दिए गए कथनों में कौन सा एक कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए है सामाजिक विकास का तात्पर्य होता है समाज के अंतर्गत रहकर विभिन्न पहलुओं को सीखना। ऑप्शन बी कह रहा है बालकों के विकास के रूप में समाज को प्रथम पाठशाला माना जाए। ऑप्शन सी कह रहा है सामाजिक विकास के माध्यम से बालकों का व्यापक जुड़ाव होता है। ऑप्शन डी ये एक शिक्षित समाज में ही बालकों का उत्तम सामाजिक विकास हो सकता है। जो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए, बालकों के विकास के रूप में समाज को प्रथम पाठशाला माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन विकास के बारे में सत्य नहीं है? विकास अंतःक्रिया का फल है, विकास एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी है, विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है या विकास विशेष से समान की ओर होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, विकास विशेष से समान की ओर होता है। ये कथन सत्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा के विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय निम्नलिखित में से कौन सा है? मध्यावस्था का काल, वयस्कता, प्रारंभिक बचपन का समय या जन्म से पूर्व का समय। तो जो क्वेश्चन नंबर चवालीस का राइट आंसर है वो है प्रारंभिक बचपन का समय, जो बच्चों के लिए बहुत ही संवेदनशील समय होता है भाषा सीखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाषा विकास में सहयोग करने का कौन सा तरीका गलत है? ऑप्शन ए बच्चे को बिना टोके प्रकरण पर बात करना, ऑप्शन बी उसकी अपनी भाषा के प्रयोग को अमान्य करना, ऑप्शन सी उसके प्रयोगों का समर्थन करना या ऑप्शन डी भाषा के प्रयोग के अवसर उपलब्ध कराना। क्वेश्चन नंबर 45 का राइट आंसर है उसकी अपनी भाषा को प्रयोग को अमान्य करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसको मुख्य अधिकारी ग्रंथि कहते हैं? ऑप्शन ए थायराइड ग्रंथि, ऑप्शन बी एड्रेनल ग्रंथि, ऑप्शन सी अंतःस्रावी ग्रंथि या ऑप्शन डी पीयूष ग्रंथि। क्वेश्चन नंबर छियालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी पीयूष ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव विकास को निम्नलिखित क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है, जो है ऑप्शन ए शारीरिक, आध्यात्मिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक। ऑप्शन बी शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक। ऑप्शन सी है संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, आध्यात्मिक और सामाजिक मनोवैज्ञानिक। ऑप्शन डी मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक उपयुक्त जीवित यानी सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट रहता है का सिद्धांत है लैमार्क का, हैरिसन का, डार्विन का या मैकडूगल का। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी डार्विन का। जो सर्वाधिक उपयुक्त जीवित सिद्धांत है ये है डार्विन महोदय का। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास में वृद्धि से तात्पर्य है ज्ञान में वृद्धि हो रही है, उसके समय में वृद्धि हो रही है, वजन में वृद्धि या आकार, सोच, समझ और कौशल में वृद्धि। तो जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी यानी कि विकास के वृद्धि से तात्पर्य है आकार, समाज और। क्वेश्चन नंबर पचास और आज का लास्ट क्वेश्चन है, एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? मनोविश्लेषण विधि, तुलनात्मक विधि, विकासीय विधि या सांख्यिकी विधि। तो इसका राइट आंसर है विकासीय विधि। आज ये CDP pedagogy के पचास क्वेश्चन पूरे हुए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।